आज हम जानेंगे Class 11 हिंदी का चैप्टर फर्स्ट के क्वेश्चन का आंसर, जिसका शीर्षक है Ande ke chhilke. इस चैप्टर से पहला प्रश्न है, पराया घर तो लगता ही है भाभी। अपने भाभी भाई के कमरे में श्याम को परायापन का एहसास क्यों होता है? उसका आंसर है, श्याम सदैव से ही लापरवाह रहा है। उसके भाई गोपाल भी उसके समान ही लापरवाह थे। शादी से पहले वो भी श्याम के समान ही कमरे को गंदा तथा अव्यवस्थित रखते थे। शादी के बाद उनकी पत्नी वीणा द्वारा कमरे को व्यवस्थित किया जाने लगा। गोपाल का कमरा अब वैसी स्थिति में नहीं है, वो साफ और व्यवस्थित हो गया है। यही कारण है कि श्याम को अपने भाभी भाई के कमरे में परायापन का एहसास होने लगता है। सेकंड प्रश्न है, एकांकी में अम्मा जी की जो तस्वीर उभरती है अंत में वो बिल्कुल बदल जाती है, टिप्पणी कीजिए। तो इसका आंसर है, एकांकी के आरंभ में बताया जाता है कि घर में अंडे खाना, चंद्रकांता जैसी पुस्तकें पढ़ना तथा सिगरेट पीना इत्यादि को गलत माना जाता है। घर में इनका प्रयोग नहीं किया जाता है, अतः परिवार के सब सदस्य के कार्य छिपकर करते हैं, मतलब परिवार के सभी सदस्य कार्य छिपकर करते हैं। इस प्रकार की बातें पढ़कर पाठक के मन में अम्मा के प्रति जो तस्वीर उभरती है वो रूढ़िवादी सोच रखने वाली स्त्री की है, जिसकी सोच से घर वाले परेशान हैं। लेकिन एकांकी के अंत में आते आते माधव भैया के कथन से सबके चेहरे सफेद पड़ जाते हैं कि अम्मा ये सब जानती है। वे आगे कहते हैं कि अम्मा तो शायद मेरी वे बातें भी जानती है जो मैं समझता हूँ कि वे नहीं जानती। तब पाठकों को पता चलता है कि अम्मा बहुत ही सुलझी हुई स्त्री है। वे समझदारी से घर में हो रहे कामों के प्रति उपेक्षा भाव रखती है। जहाँ वे छोटे में अपने प्रति सम्मान को बनाए रखती है, वहीं वे दूसरों की स्वतंत्रता में हस्तक्षेप नहीं करती। वे जानती है कि यदि वे बच्चों को इन कार्यों को करने से रोकेंगी तो हो सकता है कि बच्चों के मन में उनके प्रति डर और सम्मान की भावनाएं समाप्त हो जाएंगी। अभी तो वे उनके डर से सारे काम छिप कर करते हैं। वे कुछ कहती हैं तो उनका डर निकल जाएगा और वे सारे काम खुलकर करने लगेंगे। अतः वे चुप रहकर उस डर को कायम रहने देती हैं।
थर्ड प्रश्न है, अंडे खाना, चंद्रकांता संतति पढ़ना आदि किन्हीं संदर्भों में गलत नहीं है, फिर भी नाटक के पात्र उन्हें छिपकर करते हैं क्यों? आप उनकी जगह होते तो क्या करते? तो इसका आंसर है, आज के समय में ये तीनों कार्य किन्हीं संदर्भ में गलत नहीं कहे जा सकते हैं। किसी समय में इन्हें गलत माना जाता था। एक शुद्ध शाकाहारी परिवार में अंडे खाना गलत माना जाता है। यदि गौर किया जाए तो पात्रों द्वारा ये बताया गया है कि परिवार के लोगों को अंडे नहीं खाना चाहिए, तो इस बात का प्रमाण है कि परिवार शुद्ध शाकाहारी है, अतः यह इस संदर्भ में गलती ही होगा। ऐसे ही चंद्रकांता जैसी पुस्तक मनोरंजन के उद्देश्य से लिखी गई है। इसमें जादू और प्रेम इत्यादि का उल्लेख है। उस समय माना जाता था कि इस प्रकार की पुस्तकें मनुष्य का मार्गदर्शन नहीं करती हैं, अतः घर के लोगों को ऐसी पुस्तक पढ़ने से मना किया जाता था। सिगरेट के बारे में कहा जाए तो कभी भी अच्छी नहीं मानी गई है। यह तब भी नुकसानदेह थी और आज भी नुकसानदेह है। यह हो सकता है कि आज के समय में इसका प्रयोग बहुत अधिक होने लगा है। एक परिवार में घर वाले चाहते हैं कि बच्चे इसका प्रयोग ना ही करें। बच्चों, इसके निम्नलिखित कारण हो सकते हैं कि घर वाले इन कार्यों को छिप कर किया करते थे। कारण क है, परिवार वाले अपने घर के बड़ों का आदर सम्मान करते थे। वे अपने बड़ों की सोच को जानते थे, अतः उनकी बात रखने के लिए ये कार्य उनसे छिप कर किया करते थे। कारण ख है, घर में कलह को बचाने के उद्देश्य से वे ये कार्य छिप कर किया करते थे। उन्हें लगता था कि माताजी को यदि इसका पता चल जाएगा तो घर में तनाव पैदा हो जाएगा। कारण ग है, वे माँ की सोच को रूढ़िवादी सोच मानते थे। उन्हें लगता था कि माँ उनकी नई विचारधारा और परिवर्तन को नहीं समझेगी, इसलिए वे कार्य छिप कर किया करते थे। कारण घ है, माँ के प्रति प्रेम भाव भी उन्हें ये कार्य छिप कर करने के लिए प्रेरित करता था। मैं उनकी जगह होता तो यही करता, तो जो इस पाठ में सभी पात्रों ने किया। हमारे लिए भी ऊपर दिए गए बिंदु मान्य होते हैं। ये हमारे संस्कार हैं। जब हम जानते हैं कि ये कार्य बड़ों की नज़रों में गलत है तो हम उनके सामने वे कार्य नहीं करते हैं। फोर प्रश्न है, राधा के चरित्र की ऐसी कौन सी विशेषताएं हैं जिन्हें आप अपनाना चाहेंगे? तो इसका आंसर है, राधा के चरित्र में बहुत सी बातें हैं जिन्हें अपनाने से हम अपने चरित्र को और अच्छा बना सकते हैं। तीन बातें हैं ऐसी जिन्हें हम अपना सकते हैं, वे इस प्रकार हैं।
क है, राधा को पढ़ना अच्छा लगता है, इसलिए वो पढ़ती रहती है। रात में जब सब सो जाते हैं तो अपनी इस इच्छा को पूरी करती है। इसके लिए वो किताबें मंगवाती है। वो मात्र पढ़ने के लिए नहीं पढ़ती है, वो जो पढ़ती है उसमें सही गलत का मंथन करने की समझ उसमें विद्यमान है। अतः पुरानी कथाओं से लेकर तिलिस्म कथा तक के पात्रों का मंथन करती है। ख है, राधा समझदार स्त्री है। वो स्थिति को संभालने के लिए तुरंत सही निर्णय लेना जानती है। दूसरों की गलती को भी छिपा लेती है। कठिनाई पड़ने पर स्वयं आगे बढ़कर आ जाती है। वो गलत कार्यों के लिए दूसरों पर इल्जाम नहीं डालती। जिस बात से स्थिति संभल जाए, मतलब जिस बात से स्थिति संभल जाए वो कार्य करती है। ग है, राधा संजीदा स्वभाव की स्त्री है। बचपना उसके स्वभाव को छू भी नहीं गया है। घर में कौन क्या करता है उसकी सब जानकारी रखती है, लेकिन वो किसी को कुछ नहीं बताती है। इससे पता चलता है कि वो संजीदा स्वभाव की स्त्री है। प्रश्न फाइव का क है, सरकार की धूम्रपान न करने की वैज्ञानिक चेतावनी और बड़े बुजुर्गों के धूम्रपान की मनाही के पीछे कौन से कारण है? प्रश्न ख है, यदि आप अपने घनिष्ठ मित्रों को चोरी छिपे सिगरेट पीते देखें तो आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी? आंसर क का है, सरकार की धूम्रपान न करने की वैधानिक चेतावनी और बड़े बुजुर्गों के धूम्रपान की मनाही के पीछे एक ही कारण विद्यमान है। यह ऐसा व्यसन है जो मनुष्य को नुकसान ही देता है। इससे होने वाले नुकसानों को पूरा विश्व जानता है। हमारे बड़े बुजुर्गों को इस बात का ज्ञान है, इसलिए सरकार तथा बड़े बुजुर्ग हमें इसका सेवन करने से रोकते हैं। वे हमें इससे होने वाले नुकसानों से बचाने का प्रयास करते हैं। उत्तर ख का है, मैं अपने मित्रों को बहुत अच्छा मानता हूँ, अतः यदि उन्हें ऐसा कार्य करते देखता तो मैं क्रोधित हो जाता। सबसे पहले उन पर गुस्सा करता, उसके बाद प्रयास करता कि वे इस व्यसन को छोड़ दें। हर हर वो कार्य करता जिससे अपने मित्रों को इस व्यसन से दूर रख सकूं।